लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए एक्सलेंसी आज इस अउसर पर मैं इस ग्लोबल सेंटर के लिए पांच लक्ष भी रखना चाहता हूँ पहला लक्ष टेक्नोलोजी का उप्योग करते हुए ट्रेडिशनल विद्याओं के संकलन का है उनका डेटा बेस बनाने का है अलग-अलग देशों में ट्रेडिशनल मेडिसिन की अलग-अलग परंपराय रही है इस कैंद्र में इन परंपराओं का संकलन करते हुए एक बैस्वीक संग्रह यानि रिपोजेटरी बनानी चाहिए ये कैंद्र इन परंपराओं के जानकारों मूल पध्यतियों के स्त्रोतों का अध्यन करके भी उनका एक संकलन कर सकते हैं ऐसा करना इसलिए भी जरूरी है ताकि अलग-अलग देशों में मौझूद पारंपरी चिकित्सागी महत्वपुर्जानकारी आने वाली पीडियों को मदद करती है साथियों GCTM को पारंपरिक अउसिद्यों की टेस्टिंग और सर्टिफिकेशन के लिए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड भी बनाने चाहिए ये आपकी संस्ता का दुक्ष्रा लक्ष्य हो सकता है इससे हर देश में लोगों का भरोसा इन आउस्षदियों पर और बढ़ेगा हम देखते हैं कि भारत की कई पारंपरिक दबाईयां विदेशियों को भी बहुत प्रभावी लगती है लेकिन वेस्ट्विक स्टेंडर्ड ना होने की वज़र से उनका नियमित व्यापार सीमित रहता है इसलिए उनकी उप्रभत अभी कम रहती है मुझे लगता है कि कई दूसरे देशों को भी इसी तरह की मुश्किल आती होगी इस ग्लोबल सेंटर को इसके समाधान के लिए भी काम करना चाहिए डबली एचों ने भी हाल में आयुरुवेद, पंचकर्म और युनानी के लिए बेंच मार्ट डॉक्युमेंट तैयार किये इसका विस्तार किया जाना भी जरूरी है साथियों GCTM एक ऐसा प्लेटफर्म बनना चाहिए जहां विश्वकी पारंपारिक चिकित्सा पद्धतियों के एक्सपर्ट एक साथ आए, एक साथ जूटे अपने अनुभव साजा करें इन प्रयासों को एक ग्लोबल सेंटर अपना तीसरा लक्ष बना सकता है क्या ये संस्तान एक सालाना समारो कर सकता है कोई एन्यूवल ट्रेडिशनल मेडिसिन फेस्टिवल कर सकता है जिसमें दुनिया के ज़्यादा से ज़्यादा देशों के एक्सपर्ट चिंतन करें, अपनी पद्धतियों को साजा करें साथियों, मैं समगता हूँ इस सेंटर का चौथा लक्ष रिसर्च में निवेश से जुड़ा होना चाहिए GCTM को ट्रेडिशनल मैडिसिन के खेत्र में रिसर्च के लिए फंडिंग को मोबिलाइज करना चाहिए हम देखते हैं कि आदुनिक फार्मा कंपनियों के लिए रिसर्च खेत्र में अर्बों, खर्बों, डॉलर्स उपलब्द रहते हैं हमें उसी तरह के इसोसेज ट्रेडिशनल मेडिसिन में रिसर्च के लिए भी तैयार करने चाहिए पांचवा लक्ष ट्रीट्मेंट प्रोटोकॉल से जुड़ा है क्या GCTM कुछ स्पेसिपिक बिमारियों के लिए होलिस्ट्रीक ट्रीट्मेंट प्रोटोकॉल विक्सित कर सकता है जिसमें मरीज को मोडन और ट्रेडिशनल मेडिसिन दोनों का फायदा विले अपने हेल्टकर सिस्टिम में इन प्राचीन विद्यालयों के इफेक्टिव इंटिग्रेशन से अनेक बिमारियों से लड़ने में मदद मिल सकती है लेटेश अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए